हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम compare instruction पढ़ेंगे सेंबरी लेंग्विज में के compare instruction का क्या काम होता है और compare instruction का scientist क्या है और हम एक अग्जेंपल भी देखेंगे सबसे पहले तो हमने मैंने ना compare instruction का scientist लिख दिया है हम compare instruction के लिए निमोनिक CMP का इसमाल करते हैं उसके बाद destination और source ठीक है यह हमारा compare instruction का sentence है याद रखें जो compare instruction है assembly language में यह बहुत ही important है ऐसा समझे कि compare instruction के बगार थामना assembly language में decision नहीं कर सकते यह compare instruction if condition है assembly language की तो इसको समझना बहुत ही important है इसका बहुत ज़्यादा इस्तमाल होता है आके जाके तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका जो इस्तमाल है वो किस हिसाब से होता है हम इसका इस्तमाल करते हैं destination और source दोनों ही इसके अंदर हम use करते हैं और compare instruction का करती है हमारे destination और source को compare करती है और compare करने के बाद क्या होता है कि हमारी जो flag register है वो active हो जाते हैं तो वो active कब होते हैं एक्टिव तब होते हैं कि जब first condition इसकी यह है कि अगर compare instruction हम इस्तमाल कर रहे हैं और हमारा जो source है वो greater है हमारी destination से तो क्या होगा कि हमारा zero flag active नहीं होगा और हमारा carry flag active हो जाएगा यानि one हो जाएगा उसके बाद अगर हमारा जो destination है वो greater है source से तो नहीं हमारा zero flag active होगा और नहीं हमारा carry flag active होगा अगर destination और source जोनों equal है तो हमारा zero flag active हो जाएगा और carry flag active नहीं होगा इनके basis पे हम क्या करते हैं हम कुछ conditions हैं कुछ instructions हैं जिनका इस्तमाल करते हैं जो मैं आपको next video में बताऊंगा कि उनका हम इस्तमाल किसी साब से करते हैं कि सो लेट्स चेक मैं आपको चेक करवाता हूं क्या वाकी ऐसे होता है वाकी जो हमारे flags है वो effect होते हैं इंसे सो सबसे पहले मैं move करता हूं एक्स रिजिस्टर में मैं 12 move करवाता हूं 12 x और मैं bx रिजिस्टर में move करवाता हूं 13 x सो मैं compare करता हूं ax,bx को अब ax और bx में जो greater है वो क्या है greater है हमारा bx है और ax हमारा क्या है less than bx है तो इसमें क्या होना चाहिए according to condition हमारा carry flag active होना चाहिए so मैं आपको दिखाता हूं emulate करके क्या अब आखी carry flag हमारा active हो रहा है so let's check okay मैं आपको flex दिखाऊं देखें हमारे flex set नहीं है मैं यहाँ पर इसको रख देता हूं और single step करता हूं single step जैसे यह compare instruction जैसे ही चलेगी तो आप इन flex को देखिए गा so जैसे ही यह instruction execute हुई तो हमारा carry flag क्या हो गया one हो गया okay active हो गया okay मैं अब कर देता हूं b accept register में मैं कर देता हूं 11 अब क्या है अब हमारा जो destination है वो greater है source से okay destination greater है source से इस condition के तहत क्या होना चाहिए हमारे जो carry flag है वो भी zero होना चाहिए और zero flag भी zero ही होना चाहिए so let's check करते हैं हम मैं फ्लैक्स आपको दिखा दो फ्लैक्स हमारे यह देख लें आप मैं single step करता हूं okay 12 move हो गया AX में और 11 move हो गया BX में और आप compare instruction हमारी चलेगी compare instruction चल गई यहां पे इन फ्लैक्स पे कोई effect नहीं पड़ा okay so अब मैं आपको third condition है वो दिखा देता हूं अगर दोनों equal है तो यहां पे मैं कर देता हूं 12 अब हमारा source भी 12 है और destination भी 12 है तो अब क्या होना चाहिए कि अब zero flag active हो जाना चाहिए according to इन condition के तहाथ हमारा zero flag active हो जाना चाहिए तो मैं आपको दिखाता हूं सब्सक्राइब करता हूं एक्स में ट्वैलों हो गया बी एक्स में भी 12 हो गया अब हमारी compare instruction चलेगी और मैं आपको flag भी दिखा देता हूं साथ में यह हमारे flags है आप देखिए गाए अब compare instruction एडिस्क्यूट हो देखें जीरो flag हमारा हो गया active अब इनके तहत हम कुछ आगे instructions पढ़ेंगे जिनके तहत हम jump करेंगे जैसे jump जब हमारा carry flag active होता है तो हम एक instruction का इस्तमाल करते है जिसको हम कहते है jump carry और डूसरी instruction का इस्तमाल करते है jump not carry और हम इस्तमाल करते है jump z यानि जब zero flag active हो जाता है तो अब जब zero flag active नहीं होता तो हम करते है तो इन चार इन सेक्शन को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे तो थैंक यू फार वाचिंग इस वीडियो और अलाहाफीज